ताओ, लेकिन तुम मेरी बात कभी नहीं सुनते हो, तुम्हें पढ़ाए करनी चाहिए नहीं करनी है देखो यह क्या है? इसे flow of time कहते हैं जब तुम आलस करोगे तो यह time इसे तरह बहे कर तुम्हारे उपर से यो ही निकल जाएगा वो क्या होता है डोरेमान? समझदार नहीं या नो बता और समझदार बनने के लिए तुम्हें पहले पढ़ाई करनी चाहिए, समझ गए? लेकिन आज तैस के लिए भी ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई नहीं की थी कैसच में? आज का रिजल्ट क्या होगा? शायद जीरो मिलेगा मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ मुझे सब पता है मैं कितने भी खोशिश कर लू लेकिन मुझसे कुछ नहीं होगा बुरा मत सोचो यह क्या है? इससे तुमें पता लगेगा कि तुम कितना नेगिजिव सोचते हो और ये कौन सा गैजिट है? ये है लोग टाइम की तरह या नेगिजिव इंसान की तरह इस गैजिट में कुछ शब्दों के एक्सपेशन्स भरे हुए है जिससे तुम गैजिट की मदद से देख सकते हो तुमने जो भी करा मुझे कुछ समझ नहीं आया ये क्या था डोरे मॉट इस कहावत है लोम्री की वज़े से बुरा होना ये तुमें यही बता रही है ये तो मज़िदार है मुझे वाट ट्राइ करना है ये खिलाना नहीं है नो बता मैंने निकाला था तुम्हें चीज़े दिखाने के लिए मैं इससे बहुत सी चीज़े कर सकता हूँ इसका switch on कर देता हूँ तुम फिर से खेलने जा रहे हो हाँ मैं जा रहा हूँ मॉम तुम पढ़ाई नहीं कर रही हो मुझे बस इस साल के result का इंतजार है दुख हुआ मुझे बहुत दुख हुआ मेरे कानों को बहुत जादा दुख हुआ इसका मतलब है कि उसके कान खराब होते है यह तो फिर से नेगेटिव बन गया ला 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 पाई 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 नबीता तुम हमेशन नेगेटिव रहते हो और मुझे तो देखो, मैं हमेशा कितना ज्यादा खुश और हस्ता रहता हूँ आज भी दो लोगों ने मुझे अपने साथ खाने पर आने के लिए काहा है अब मैं इस कन्फिजन में हो, मैं किस के साथ जाओं अरे, मैं ये, मैं लाल हो गया इसका मतलब है ये इसका मतलब ये जूट गह रहे जूट नहीं है, ये सच जच है अचाना कब नोबता चमक नहीं लगा अरे, तुम यहाँ हो अरे, तुम दोनों इतने लाल और इतने चमक बर क्यों लग रहे हो खुश खबरी है, अपसे ग्राउंड पर बेस्बॉल की स्पेशल ट्रेनिंग होगी बॉल अच्छे से पकड़ना तुम सब क्या कर रहे हो, अच्छे से पकड़ो इवाकरी सब बेकार है मैं अतनी तेस बॉल नहीं पकड़ सकता हूँ जी यान क्या हुआ सुनियो मुझे तुमारे बगल में खड़े होकर तुम्हें शांदा स्विंग करते हुए देखना है क्योंकि मैं अपनी प्रैक्टिस स्विंग की जगए तुम से सो गुना जयदा अच्छे से सिख सकता हूँ न ठीक है सुनियो, अब तुम कैचर हो अरे वाद जी आन तयार हो जाओ अच्छे से पकड़ना हो ठीक है क्या कर रहे हो, बहुत सही से पकड़ो सही से पकड़ो ना, सही से पकड़ो जी आन, तुम आके किसी भी खिलारी से कम नहीं हो क्या सच में सुनियो हाँ मैं सच कह रहा हूँ तुम बड़े-बड़े मैच भी खिल सकता हो मसका लगा चलो भी सुनियो, मुझे अब शर्म आ रही है हाँ, वाकई बिसबॉल में किसी भी मैच में कभी भी कोई मुझे जीए थी नहीं सकता है जी आन तो, पिखल गया और भीवको बन गया हाँ, खिलारी सुनियों से क्या कह रहा होगा वो जरूर उसे मसका लगा रहा होगा मसका? तुम जैसे ना समझ से निपटना बहुत आसान होता है जब तुम किसी से जूट बोलते हो और वो खुश हो जाते है तुम ने मुझे जूट कहा? अरे वाज जियान, तुम तो न सुनियों मेरा दोस्त बागे जाकर बड़े बड़े मैच खिलने बाला है ये देखर मैं बहुत खुश हो तुम इतना मसका क्यों लगा रहे हो? अरे नहीं जियान, मैं तो सच में पूरे मन से तुमारे इतनी अच्छी अच्छी तारिफ करा हूँ लेकिन तुम लाल हो रहे हो तुम जूर कह रहे हो सुनियों तुमारी हिम्पक कैसे हुई? ये तो बहुत मज़ेदार गैजट है अरे हाँ, मैं अभी जाकी ये गैजट शिजुका को भी दिखाता हूँ जीतों पेसे चमकने लगा शिजुका देखी सुगी लगता नहीं कि आज के डश पे मेरे 90 माक्स आप आएंगे देखी सुगी देखी सुगी, तुमारी तो पूरे माक्स आएंगे न मैं कोशिश तो पूरी करता हूँ लेकिन मुझे भी तुमारी तरह हमेशा फूल माक्स चाहिए एसा मत कहोँ शिजुका रिश种 हमे चाहिए अरे नहीं लीज मुझे माफ कर तो कभी कभी मैं सोचता हूँ शिजुका डेगी सुकी के साथ इतना क्यू रहती है तुम बहुत चलती नेगिते वो जाते हो नो बिता वो बढ़ाई में अच्छा है, स्पोर्ट्समेन भी है, समझतार है वो बहुत अच्छा लड़का है, मैं उसके सामने कुछ नहीं नो बिता, इसका मतलब क्या है रोरे मौन इसका मतलब होता है कि दुख की गहराई में गिर जाना अरे हाँ, ये मुझ पर भी लागो होता है ना बस थोड़ा साथ, थोड़ा साथ चलनो वापस घर चलते हैं पधा रही, पिर से भूठ बहुत भाई हो गया है हमारा शदीर भाई नहीं होता, हमारा मन भाई हो जाता है अरी हाँ, इसे कहते हैं मन का भाई होना और जिस तरह से मैं चल रहा हूं से कहते हैं काटो बहरा रास्ता तुम अच्छी चीज़ें नहीं सोच रहे हो नो पिता, सोड़े से शान्त हो जाओ, प्लीज तुम्हें अच्छी चीज़ों के बारे में सोचना होगा मैं नहीं सोच पारा, पूरी दुनिया अंदेरे में नो पिता, चलो मुझे अकेला छोड़ दो लेकिन अगर तुम्हें, तुम कभी भी मेरी बात नहीं समझते हैं, चले जाओ डोरे मोर पर नो पिता, कोई भी मुझे नहीं समझता, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं बहुत जादा अकेला हूँ, मैं सबसे दुखी उत्रान हूँ तुम लोग यहां सुबर के बक्त, इतनी अंधेरे में शोर क्यों कर रहे हों? यह तो नोबिता की आवाज है, अच्छी बात है, तुमसे बात करनी थी मेरा रिजर्ट अच्छा नहीं थी, आप मुझे डाटने आए हैं ना? क्यों डाटूंगा? तुम जानते हो तुम्हें कितने मार्क्स मिले हैं? बता नहीं लेकिन, मुझे हमेशा जो सही जवाब लगता है, वो आखे में गलत ही निकलता है लेकिन तुमने इस बार ज़्यादा गलतिया नहीं की हैं तुम्हें मिले हैं 65 मार्क्स तुम कभी कभी तो अच्छी पढ़ाई करते हो 65 मार्क्स? अब इसे क्या हो गया? ये साथवे आस्वान में उड़ रहा है, साइब ओ, अच्छा इसे जएते खुची में चल्दा हाँ, हाँ, मैं जानता हूँ हाँ, ये प्लम का फूल है, ये तो बहुत दिख रहा है और यहां भी है हाँ, ये अच्छा लग रहा है हवा? क्या हवा? मुझे कल से कुछ अलग लग रहा है शायद कोई तो पास आ रहा है शायद उसके बहुत बड़े-बड़े कदम है वो क्या है? मुझे कुछ दिखाई नहीरा लगे कोई बड़ा लग रहा है हाँ, इसे वही हावा? मुझे कोई आने बाला होगा ये खुष पो तो ये करम है ये तो ये तो स्प्रिंग के करम है ले तो हो ले वे खायद बड़े ग्माइ तो हôm nay, thầy có một trò chơi lớn cho các em đó chính là trò chơi giải mặt thư Họ nói cách khác là đi tìm kho báo các em à 16 người chơi gồm chi giao 4 đội xanh, đỏ, xanh lá, bò hoàng ha mỗi đội 4 người hoàng thưởng có trị giá đến 800.000 nha hoàng thưởng 800.000 200.000, có nghĩa là mỗi em sẽ được 200.000 nếu mà chiến thắng á Đùa, cả 200.000 lần đấy Kỳ này giàu nó cái chất Trên tay thầy là 4 mặt thư, cho 4 đội nha Trong đó có những thông điệp dẫn đường đi tới giấy mặt thư nha Có 2 mặt, cây máy vận dụng những kỹ thức từ đó tới giờ để giải mã nha Mặt trời, nó to tới dậy luôn á Có mặt trước lẳng mặt sau luôn à Tờ giấy kho báo mà thầy đã giấu ở đâu đó trong thành phố ta rồi nha Các em tìm đến tối cũng được nữa Các em mà tìm được tờ giấy mà thầy giấu á Thì chạy tới đưa cho thầy là đội đó chiến thắng nha Thôi, không nói gì nhiều nữa, trò chơi bắt đầu Các bạn cũng đã biết trò chơi giải mặt thư rồi ha Bây giờ mình sẽ cho các bạn nhìn sơ qua xem Các bạn có thể giải được mà không cần xem hết video được không nhỉ Đây là mặt trước Còn đây là mặt sau Mình mất đến tặng 3 ngày thì mới có thể tự làm ra cái mặt thư này á Các bạn nhấn like, subscribe cho mình nha Giờ bắt đầu thôi Từ phải hãy dễ lắc rồi theo hướng Mấy người có thấy nó lạ lạ không Tại sao từ theo lại viết ho Nhưng trong khi đó, cái này là dấu phẩy mà Còn thêm cái kia nữa Tại sao lại có dấu chấm mà lại không viết ho chữ hờ Còn chữ từ thì đầu câu mà không viết ho À, biết rồi Chúng ta hãy sắp xếp nó lại theo dấu và viết ho Theo hướng lá cờ hãy dĩ phải Hợp lý Đi Đi Hình như đội đỏ tìm được gì đó Có rồi Thì cứ lá cờ hãy dĩ phải Đi nào Ủa, cái con kia đâu Dạ, thầy ơi Cái tờ giấy kho báo mà thầy dấu á Nó ở đâu vậy À Nó ở Trong đầu em ấy Từ phải hãy dĩ lắc cờ Cái bên này là bên phải Đi thôi Còn chơi gì nữa Xem nào Hiện giờ đội xanh dương mà đó thì đi về đường bên trái Còn đội hoàng thì đi về đường bên phải Chắc là đội xanh lá cây thua rồi Từ từ thầy Bọn em đang giải mà thầy Bước 23 có mỗi dấu gạch hoàng Từ mỗi có quý kho kìa Thôi xếp xếp lại xem Mỗi dấu gạch hoàng có 23 bước 1, 2, 3, 4 Có 4 cái gạch màu hoàng Vậy là có 92 bước 4 gạch màu hoàng là 92 bước Trời Ông nhà thầy cô làm da chắc cũng nhất đầu lắm Tao nghĩ là đội đỏ sẽ tìm ra được Cờ giấy chiếu chúng ta đó Thôi đi thôi Ê Sao để cái tóc kiểu đó làm người ta tưởng là con trai không đấy Ủa Con trai chỗ nào Tóc của người ta là con gái mà lấy cái lý do gì mà nói con trai hả thằng kia Thôi im hết đi Mày phi dưới tính Phi cái đầu mày Đi hướng có một ngôi nhà biển xanh với lá màu xanh La xanh